राधे राधे मित्रो, तो मित्रो स्वादत है आप लोग का हमारी यूटूब चैनल परधीस बर्ड में तो मित्रो आप लो राधा क्रिशन के आज के एपिसोड में देखेंगे की हनुमान जी कहते हैं तो क्या स्री कृष्ण ही प्रभू स्री राम हैं और फिर प्रभू कहते हैं राम ही कृष्ण है और फिर हनुमान जी कहते हैं आप जो भी करते हैं प्रभू उसके पीछे कोई कारण होता है परन्तु मुझ अल्प बुद्धी को ये समझ में नहीं आ रहा यदि आप यहीं द्वारका में उपस्तित थे तो आपने मुझे यहीं पुत्साहिब था किन्तु मुझे ग्याद हुआ कि आपके द्वारा मैं राधा को समस्ति द्वारिका को भक्ति का पाठ पढ़ा सकता हूं भक्ति की महानता भक्ति की विशालता दिखा सकता हूं और यहीं बात मैंने स्वयम को समझा दी देखा जाए मैं आपके हिल्दे में नहीं बसता हूं हनुमान, किन्तु कुछ ऐसे इस्थान होते हैं जो सेस होते हैं, जिन से विशेस इसमर्तियां जुरी होती हैं, बहां पर एक आनन सा प्राप्त होता है। इस प्रेकार का इसने केबल आप ही रख सकते हैं परंतु प्रभू दौापर युग में लोगों की स्रद्धा में उनकी भक्ती में कमी आ गई है संका बढ़ गई है आपके प्रती मेरी भक्ती पर लोग प्रस्न चिन लगा रहे हैं मेरी आप से बिंती है प्रभू दौरिका ब किन्तु उससे पूर्व हनुमान आपकी भक्ति की महानता सबके समक्ष इसपष्ट करनी होगी। यह सत्य है जो सबको दिखाना होगा। राधा की जितने भी प्रस्ने आते हैं उन सबका आप उत्तर देंगे। मैं आपके साथ हूँ। और फिरोमान जी काहते हैं नहीं प्रभू मैं देवी राधा को पराजित होते हुए नहीं डेख सकता। बो तो अत्यंत ही द्यालू है, मैं उन्हें पीडा में नहीं देख सकता प्रभू। और फिर प्रभू कहते हैं, देवी राधा को दुखी करना आपका मन तब्बे नहीं है, ना किसी का है। आप सर्वश्यष्ट भक्त हैं, यह सत्य है। इससे सभी को अबगत करवाना है। भक्ति की उचित परिभासा क्या है। यह सब को दिखाना है। और इसलिए हमको यह करना होगा। और फिर प्रभू कहते हैं, अब मेरे हिर्दय के बोल आपके मुख से निकलेंगे। और फिर हनुमान जी कहते हैं, जैसी प्रभू की इच्छा। और फिर मित्रों आप लोग आगे देखेंगे की। हनुमान जी देवी राधा को अपनी भक्ति के बिसे में बताते हैं और कहते हैं देवी राधा क्या आपने कभी कल्पना भी की है कि आप स्री कृष्ण से युगों के लिए दूर हो जाएंगी और कहते हैं भक्ती और प्रेम के मध्य एक अत्यान्त सूच में रिखा होती है जिसे आज मैं यहां स्पष्ट करूँगा प्रेम में भ्यक्ती अपनी प्रेमी की अपूर्टा को पूर्ण करने का प्यास करता है उसके साथ एक होने का प्यास करता है परंतु भक्ती में तो ऐसा होता ही नहीं भक्त को अपने भगवान की संपूर्ता पर पूर्ण विश्वास होता है और पिर आगे हनुमान जी कहते हैं मेरे लिए मेरे प्रभु स्री राम सर्व समर्थ है संपूर्ण है और मैं इसी संपूर्टा को पूजता भी हूँ यही मेरी भक्ती है परंतु मैं आप से पोस्ता हूँ देवी राधा क्या आपके मन में कभी ये विचार नहीं आया कि आप स्रीकृष्ण की आप पूर्टा को पूर्ण करने का प्रयास करें क्या आप ये निश्चित तोर पे कह सकती है कि श्री कृष्ण सदेव आपके बिना भी संपूर है और फिर मित्रों आप लोग आगे देखेंगे रादा हनुमान जी से कहती है जब स्री राम आपके लिए सब कुछ है तो आपने उनके बिना युगो युगो तक कैसे जीबन दतीत किया क्योंकि मैं तो क्रिश्ण के बिना जी ही नहीं सकती और फिर आगे मित्रों आप लोग देखेंगे हनुमान जी कहते है अपनी इस युगो की यात्रा के अंदिकार को मैं प्रबू स्री राम की इसमिर्तियों के प्रेकास से प्रेकासित करता आया हूँ स्री राम की इसमिर्तियां जीबित रह सके इसलिए मैं भी जीबित हूँ और प्रभू सिरी राम की स्मिर्तियों का दीपक लेकर मैं जिस भी स्थान से निकलता हूँ उस स्थान का कल्यान हो जाता है जैसे द्वारिका का और फिर मित्रों आप लोग आगे देखेंगे की हनुमान जी कहते हैं अब मैं अपने प्रभू से बिंती करता हूँ स्वैम आप सब के समक्ष पकट हो और सब को दर्सन दे कर धन्य करें और कहते हैं मैंने एक सब्द भी आसत्य कहा हूँ तो मेरे प्रभू आप के समक्ष पकट ना हो और फिर मित्रों आप लोग आगे देखेंगे प्रभू सिरी राम सभी को दर्सन देते हैं और फिर तभी राधा के साथ सथ सभी द्वार का बासी एक स्वर में जै सिरी राम बोलते हैं और फिर राधा कहती है हनुमान जी आज ये सिद्ध हो गया है आपसे महान भक्त कोई हो ही नहीं सकता मुझे आपसे इस परदा नहीं करनी चाहिए थी मुझसे बहुत बड़ी तुटी हुई है हनुमान आज आपने मेरा सबसे बड़ा संचय दूर कर दिया जिसे मैं भक्ती समझ रही थी वो तो कृष्ण के लिए मेरा प्रेम था मेरा प्रेम महान अबश्य है किन्तु आपकी भक्ती उसकी तुल्ला और समानता जग में किसी से नहीं है आप भ्रमान में सर्ग स्रिष्ट भक्त हो और फिर मित्रों आप लोग देखेंगे हनुमान जी देवी राधा के पास जाते हैं और कहते हैं देवी राधा आप दुखी है और कहते हैं मैं जानता हूँ अभी जो प्रत्योगिता में हुआ ना आप उसी के कारण इतनी सोक संतप्त हैं करते हैं अपने दुख को त्याग दीजिए देवी राधा और फिर हनुमान जी सोचते हैं हे पैभू जिस बात का मुझे भैता बही हुआ अब मैं देवी राधा को कैसे मनाओं आप ही सहता कीजिए पैभू आईए और देवी राधा के दुख का निवारण कीजिए और फिर मित्रों आप लोग आगे देखेंगे स्री कृष्न बहां आ जाते हैं और हनुमान जी से सारा करते हैं और कहते हैं नहीं हनुमान अब आपको ही समझाना होगा राधा को और पिर तभी देवी राधा कहती है हनुमान जी मुझे आपकी भक्ती की महानता पर तनिक भी संदय नहीं है किन्तु आपने इतने युगों तक सिरी राम की प्यतिक्षा की है उसने मुझे ये सोचने पर विवस कर दिया है कि कि मैंने तो कृष्ण के लिए ऐसा कुछ भी नहीं किया यदि ये भक्ती नहीं प्रेम है तो ये प्रेम भी मुझे सुन नहीं लगता है इतना समय व्यर्थ किया है मैंने अपना सत्य कहूं तो अब जीवित रहने की इच्छा ही समाप्त हो गई है और तभी हनुमान जी कहते हैं नहीं दे भी राधा ऐसा विचार भी अपने हिद्धे में मत लाईएगा और कहते हैं बहां जो कुछ भी मैंने बोला बाणी मेरी थी परन्तु बोल प्रभू सिरी राम रहे थे तो ऐसे ही मित्रो आगे और भी बहुत कुछ देखने को मिलेगा तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही तो मित्रो अगर आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो कर दीजे लाइक और अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल कर दीजेगा सब्सक्राइब मैं मिलता हूँ जल्दी आप लोगों को एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए राधे राधे